हेलो प्यारे बच्चों, सभी को गुड मॉर्निंग और सभी को जय माँ सरस्वती। तो आज हम आज सभी लोगों के लिए फिर से लेकर आ चुके हैं सुबह की छः बजे वाली महत्वपूर्ण प्रश्नों की कैप्सूल क्लास। और आज के इस कैप्सूल क्लास में हम लोग क्या पढ़ने वाले हैं, फिजिक्स के चैप्टर नंबर नाइन यानी किरण प्रकाश के कुछ महत्वपूर्ण अति लघुत्तरीय प्रश्न जो कि दो नंबर में आपके एग्जाम में पूछे जाते हैं, है ना। लघु उत्तरीय प्रश्न कह सकते हो। और आसान आसान प्रश्न है, एक शब्द वाले प्रश्न है। शुरुआत में आसान ही प्रश्न होते हैं, तो शुरुआत में आसान प्रश्न ही हम आपसे लिए हैं। और ये सभी प्रश्न हमारे इस किताब वरदान किताब के प्रश्न हैं, तो जिनके पास किताब गया वो अपना सेलेक्ट करके क्वेश्चंस देख भी सकते हैं। बाकी हम आप सभी लोगों को कराने जा रहे हैं। और ये सभी प्रश्न वे प्रश्न हैं जो आपके एग्जाम्स में पीछे पूछे गए हैं या फिर आगे पूछे जा सकते हैं, ठीक है। सबसे पहली बात, यहाँ पे पहला प्रश्न आप लोगों के सामने है। अब जिसको भी इस प्रश्नों का जवाब आ रहा है वो कमेंट बॉक्स में कमेंट करेगा एकदम एक बार में। वाहनों में पक्षदर्शी दर्पण के रूप में किसका प्रयोग किया जाता है, किसका प्रयोग किया जाता है? पक्षदर्शी दर्पण मतलब वाहनों में जो पीछे की चीजों को देखने वाली दर्पण होती है उसमें किसका यूज किया जाता है? तो बताओ जरा, अवतल दर्पण या उत्तल दर्पण? हाँ, दर्पण तो दो ही होता है, समतल दर्पण तो यूज होगा नहीं। तो हमें जरा दिमाग से सोचो, ऐसा दर्पण यूज करना पड़ेगा जो पीछे की दूर की चीजों को अच्छे से छोटा सा सीधा सा दिखाई दे। वह ऐसा कौन सा दर्पण है जो हमेशा छोटा सीधा प्रतिबिंब? तो भैया उत्तल दर्पण है। तो उत्तल दर्पण यूज करते हैं, है ना। वाहनों के पीछे की चीजों को देखने के लिए किसका यूज करते हैं? उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। किसका? उत्तल दर्पण का प्रयोग करते हैं। दिमाग में सेट रहेगा ना। हालांकि ये क्वेश्चन कभी पूछा नहीं गया, लेकिन मैंने रखा है क्योंकि आपके क्वेश्चन बैंक में ये प्रश्न था। प्रकाश के परावर्तन से क्या तात्पर्य है? कक्षा दस वाला प्रश्न है। प्रकाश का परावर्तन किसे कहते हैं बताओ, बताना जरा। प्रकाश, प्रकाश का परावर्तन है ना, क्या होता है बताओ। देखो, जब कोई प्रकाश किसी चमकदार पृष्ठ पे गिरती है, जब कोई प्रकाश कहां गिरती है? किसी चमकदार पृष्ठ पर गिरती है, तो क्या होता है, है ना। जब कोई प्रकाश किसी चमकदार पृष्ठ पे गिरती है तो क्या होती है? उस चमकदार पृष्ठ से प्रकाश उसी माध्यम में वापस चली जाती है। ये जो घटना होती है ना, प्रकाश का क्या कहलाता है? परावर्तन कहलाता है, है ना। ये घटना प्रकाश का परावर्तन कहलाता है, है ना। ये बिंदु बी है, है ना। ये घटना जो होती है इसे प्रकाश का परावर्तन कहलाता है, है ना। तो परिभाषा क्या लिखोगे? जब कोई प्रकाश किरण किसी चमकदार पृष्ठ पर पड़ती है तो वापस उसी माध्यम में, है ना, चली चली जाती है जाती है, जिसे क्या कहते हैं? जिसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं, जिसे प्रकाश का परावर्तन कहते हैं। यानी जब कोई प्रकाश किरण किसी एक माध्यम में आपतित होती है और चमकदार पृष्ठ से परावर्तित उसी माध्यम में हो जाती है, तो ये घटना क्या कहलाता है? प्रकाश का परावर्तन कहलाता है। बोलो जी भाई, क्लियर है सभी को? कोई दिक्कत तो नहीं है ना? बता देना। चलो जी नेक्स्ट क्वेश्चन देखो क्या है यहाँ पे। समतल दर्पण पर प्रकाश किरण 45 अंश के कोण पर आपतित होती है, तो आपतित प्रकाश तथा परावर्तित प्रकाश के मध्य कितना कोण होगा? देख लो, यह आपका एक समतल प्लेन पृष्ठ है, इस पे कोई प्रकाश किरण है ना 45 अंश के कोण पर आपतित हुई है, है ना, और यह आपका अभिलंब है, अभिलंब डॉटेड लाइन वाला अभिलंब हो गया, और यह आपका परावर्तित किरण है, है ना। तो ये प्रकाश किरण कितने कोण पे आपतित होती है? 45 अंश के कोण पर। चलो जी भैया, 45 डिग्री के कोण पर यह प्रकाश किरण आपतित होती है, है ना, आपतित होती है। तो आपतित प्रकाश तथा परावर्तित प्रकाश के बीच का कोण कितना होगा बताओ, बोलो। तो देखो ये आपका आपतित प्रकाश है, आपतित प्रकाश, प्रकाश है, आपतित प्रकाश है, प्रकाश है। अच्छा एक चीज ध्यान देना, यहां पे आपको ध्यान देना है, समतल दर्पण में प्रकाश 45 अंश के कोण पर आपतित होती है, यानी ये कोण जो है अभिलंब के साथ लिया जाता है 45 अंश का, है ना। तो आपतित प्रकाश तथा परावर्तित प्रकाश के बीच का कोण कितना होगा? ये कोण 45 अंश है, ये आपतित प्रकाश है, और ये रहा आपका क्या? परावर्तित प्रकाश, परावर्तित प्रकाश, ठीक है। और यहां पे अगर एंगल की बात करोगे तो ये भी आपका 45 ही अंश का कोण होगा। क्यों? क्योंकि आपतन कोण परावर्तन कोण दोनों बराबर होता है, इसलिए ये भी 45 अंश का कोण होगा। अगर मैं आपसे पूछूं, मैं क्या ये प्रश्न ही आपसे पूछा है कि आपतित प्रकाश एवं परावर्तित प्रकाश किरणों के बीच का कोण, ये भैया रहा आपतित प्रकाश, ये रहा परावर्तित प्रकाश, इन दोनों के बीच का कोण, इन दोनों के बीच का कोण, इन दोनों के बीच का कोण कितना है? तो 90 अंश है, 90 डिग्री है, है कि नहीं? 90 अंश है कि नहीं बताओ? इन दोनों के बीच का कोण 90 अंश है कि नहीं है? सर है 90 अंश, तो आंसर क्या होगा? 90 डिग्री होगा। ऐसे दिमाग लगा के आपको आंसर देना है।
आंसर 90 डिग्री होगा। इस तरीके से दिमाग लगा के आंसर देना है आपको। चलो जी भाई, अगला क्वेश्चन चलते हैं। अगला क्वेश्चन चलें, बताओ, अगला क्वेश्चन चलते हैं। क्वेश्चन अगला बताओ, ध्रुव यम तथा फोकस यफ के बीच की दूरी को क्या कहते हैं? तो कोई भी गोली दर्पण हम लेते हैं, ये अवतल गोली दर्पण है। इस अवतल गोली दर्पण में आपका ये ध्रुव क्या होता है? ध्रुव यम होता है और फोकस दूरी यहाँ पे रहेगा यफ। इसके बीच के कोण, इसके बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? अगला क्वेश्चन ये रहा, ये बीच की दूरी क्या बोला जाता है? यहाँ पे ध्रुव यम है, ये ध्रुव यम है, ध्रुव यम है और ये आपका फोकस, फोकस एफ है, है ना, फोकस एफ है। ध्रुव यम और फोकस एफ के बीच का दूरी क्या होगा बताना जरा कमेंट बॉक्स में कमेंट करके। ध्रुव यम और फोकस एफ के बीच का दूरी क्या होगा, कितना दूरी होगा? ध्रुव यम और फोकस एफ के बीच की दूरी को क्या बोलते हैं? और ये दूरी आपके सामने है, इंडिकेट करो इसको, कंसीडर करो इसको, देखो इसको क्या होगा दूरी। हम्म, क्या दूरी होगा, इसे क्या बोला जाएगा? एक बार बताना जरा सभी लोग कमेंट बॉक्स में कमेंट करके कि भैया इसको फोकस दूरी बोला जाता है, ये फोकस दूरी होगा। सर आसान आसान क्वेश्चन है, बिल्कुल आसान क्वेश्चन है, शुरुआती क्वेश्चन आसान होंगे ही ना, ठीक है। चलो आगे क्वेश्चंस करोगे तो कठिन होगा, कल इसका नेक्स्ट पार्ट उसमें कठिन क्वेश्चन आएगा। और हाँ, आगे बढ़ने से पहले मैं बता देना चाहता हूँ, कोई भी बच्चा जिसकी अभी तक तैयारी जबरदस्त नहीं हुई है, 95 प्लस नहीं आ पाएगा ऐसा सोच रहा है, या 90 प्लस नहीं आ पाएगा ऐसा सोच रहा है, तो एक बार और मेहनत आप कर सकते हो हमारे साथ। और हाँ, आपको पता ही, हम जो भी वादा करते हैं पूरा करते हैं बिल्कुल। तो हम हमारे साथ आप इस क्विक रिवीजन वन साठ वाले बैच जिसका नाम है वरदान, वाकिफ में ये वरदान है माँ सरस्वती का इस बैच का, कि जो भी बच्चा इस बैच में शामिल होता है 80 प्लस तो उसका कहीं नहीं गया होता है, सबका आता है। मात्र 399 फीस है। इसमें आपको मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चंस की लाइव क्लास है, live doubt class, class note का PDF, one shot revision class, study material, guess paper, model paper, A to Z इसमें दिया जाएगा इस क्रैश कोर्स में। ये क्रैश कोर्स है, इसमें आपको पूरी चीज़ें पढ़ाई जाएंगी, केवल वही जो इंपॉर्टेंट जो आपके एग्जाम में आते हैं। आप ज्वाइन कर सकते हो Alpha Institute pro app download करके, या फिर ये नंबर है 930 577 1375, इस पर कॉल करके, ठीक है। चलो आगे देख लो इस बैच में क्या क्या फ्री मिल रहा है। तो शिखर बैच आपको फ्री मिल रहा है, शिखर 2.0 बैच फ्री मिल रहा है, इंग्लिश स्पोकन का एक बैच फ्री मिल रहा है। मतलब 399 में तीन चीजें तो आपको फ्री मिल रही, चौथा वो बैच मिला, 400 में चार बैच आपके हाथ में रहेगा। जबरदस्त तैयारी कर सकते हो। मेरा उद्देश्य है कम से कम फीस में गजब की तैयारी 95 प्लस दिलाता हूँ, ये मेरी कोशिश है। बाकी आप मेहनत करो जबरदस्त तरीके से, आप हम आपके साथ हैं, ठीक है। चलो जी भैया आगे चलते हैं, आगे ये चलते हैं। जब वस्तु अवतल दर्पण के वक्रता केंद्र तथा अनंत के मध्य रखा जाता है, तो प्रतिबिंब की स्थिति बताइए। हाँ चलो जी भाई, ये क्या कह रहा है कि जब कोई वस्तु है, अवतल दर्पण है, ये रहा अवतल दर्पण आपका, है ना, इस अवतल दर्पण के, अवतल दर्पण के, है ना, अवतल दर्पण के, ये आपका ध्रुव है, है ना, ध्रुव है, ठीक है, है ना, इसका वक्रता केंद्र सी ये रहा, वक्रता केंद्र सी, ठीक है, और अनंत, मान लो यहाँ पे कोई वस्तु रखा गया है, इसका प्रतिबिंब कहाँ बनेगा बताओ, यह आपसे पूछा जा रहा है, बोलो बताओ कहाँ पे बनेगा, बताओ। हाँ इसका फोकस दूरी ये रहा आपका, चलो बताओ। हम्म देखो कैसे पता चलेगा, आप इसका डायग्राम खींच लो। देखो यहाँ से चलने वाली प्रकाश किरण परावर्तन के पश्चात फोकस से होके जाएगी, है ना, ऐसे ऐसे फोकस से होके जाएगी पहला प्रकाश किरण। दूसरा प्रकाश किरण क्या होता है, वक्रता केंद्र से ऐसे कट के चली जाएगी। तो देखो प्रतिबिंब आपका कहाँ बन रहा है, यहाँ पे ये बन रहा है, कहाँ के, वक्रता केंद्र सी और फोकस एफ के बीच। तो प्रतिबिंब कहाँ बनेगा, वक्रता केंद्र, वक्रता केंद्र सी तथा फोकस एफ के मध्य बनेगा, ठीक है। वक्रता केंद्र सी तथा फोकस एफ के मध्य बनेगा, वस्त से छोटा बन रहा है, ये प्रतिबिंब की कंडीशन है आपका, ठीक है। कोई दिक्कत है यहाँ पे तो बताना सभी लोग अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत होगा तो जरूर बताना। आगे क्वेश्चन चलते हैं, ये बता दो मुझे आप क्या है। जी हाँ, इस क्वेश्चन को बता दो एक बार कनेक्ट करके क्या है। अवतल दर्पण के ध्रुव तथा फोकस के बीच रखिए वस्तु का प्रतिबिंब कहाँ बनता है, किरण आरेख खींचिए। ध्रुव तथा फोकस के बीच अवतल दर्पण हो गया है ना, और इसका ये रहा आपका क्या मुख्य अक्ष है ना, इसका ये आपका ध्रुव यम हो जाएगा, मुख्य फोकस फोकस एफ हो जाएगा, वक्रता केंद्र सी हो जाएगा। यहाँ पे एक वस्तु रख लेते हैं, ये वस्तु रखा है, ठीक है, इस वस्तु का यहाँ से टकराएगी और ये मुख्य फोकस से होकर जाएगी, ठीक है, है ना। और दूसरी किरण यहाँ पे ऐसे होकर, दूसरी किरण अगर आप देखोगे यहाँ से ऐसे होके जाएगी, है ना, ऐसे आप ऐसे ले जा सकते हो दूसरी किरण, ठीक है, है ना। दूसरी किरण यह है, अगर इन दोनों किरण को पीछे बढ़ाओगे, पीछे बढ़ाओगे तो ये दोनों किरण कहाँ कट रही हैं बताओ, ये दोनों किरण कहाँ कट रही हैं? यहाँ पे कट रही हैं, है ना। ये दोनों किरण कहाँ पे कट रही हैं? यहाँ पे कट रही हैं, है ना। कटने के पश्चात इसका प्रतिबिंब आपका यहाँ पे बना है, सीधा बना है, सीधा बना है और वस्तु से बड़ा बना है। कहाँ पे बना है? सीधा बना है, वस्तु से बड़ा बना है, है ना। ये ये बना है प्रतिबिंब, ठीक है, ये बना है प्रतिबिंब, है ना। तो ये छोटा वस्तु का प्रतिबिंब बड़ा बना है, दर्पण के पीछे बना है, आभासी बना है, ठीक है, है ना। और ये आपका पूरा कंडीशन है। तो क्या लिखोगे भैया? दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे, दर्पण के पीछे सीधा आभासी तथा वस्तु से, वस्तु से बड़ा बनेगा। ये पूरा कंडीशन है, है ना, ये पूरा कंडीशन है, ठीक है, ये पूरा कंडीशन हो जाएगा। कनेक्ट करो इसको सभी लोग अच्छे तरीके से, कोई दिक्कत तो नहीं है ना। चलो जी भैया, अब लास्ट क्वेश्चन ये रहा आपके सामने। मैं दो क्वेश्चन आपको होमवर्क दूंगा। एक तो आसान से आसान क्वेश्चन है, इस क्वेश्चन का आपको जवाब गृह कार्य के रूप में कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है, ठीक है। चलो जी भैया, और एक क्वेश्चन और है हमारे पास, ये भी क्वेश्चन, इसका भी गृह कार्य है, ले लो, इसका आंसर आपको कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताना है। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सभी को जय माँ सरस्वती। लगातार पढ़ाई करते रहो, सुबह कैप्सूल क्लास चलता रहेगा, कभी-कभी नहीं हो पाता, जैसे कल नहीं हो पाया था, लेकिन बाकी रेगुलर होगा, ठीक है, कोई दिक्कत नहीं। और हाँ, इसे कनेक्ट करके करो, इससे नौवां चैप्टर रिवीजन भी हो जाएगा अच्छा तरीके से और गजब तरीके से हो जाएगा। अगला क्लास भी हम नौवें चैप्टर का ही देने वाला हूं, ताकि आप अच्छे तरीके से दिमाग में सेट करते चलो। मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, सभी को जय मां सरस्वती।